Hello everyone, welcome to Lakshya Airforce. First question है, एक बर्तन में 76 सेंटीमीटर ऑफ एचजी के प्रेशर पर कोई गैस भरी है, उसी टेम्परेचर पर अगर गैस का मास 25% इंक्रीज कर देते हैं तो बर्तन में अब गैस का प्रेशर कितना होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले आप इसे क्वेश्चन को पॉज करके पहले समझने की कोशिश करो, खुद से ट्राई करो, अगर नहीं होता है तब एक्सप्लेनेशन देखना है, नहीं तो जंप करके आगे चले जाना है। अगर हो जाता है तो देखो इस क्वेश्चन को आप दो सेकंड में कर लोगे, लेकिन आप समझने पे थोड़ा फोकस करना कि गैस के लिए पीवी बराबर होता है एन आर टी। अब हमें पी में और मास में उसका रिलेशन चाहिए, यानी कि इस एन को नंबर ऑफ मोल्स को हमें हटाना है। तो अगर ये वी वी हम इधर ले आएँ तो ये वी इधर हो जाएगा, और नंबर ऑफ मोल्स को हम क्या लिख सकते हैं, मास अपॉन एटॉमिक मास लिख सकते हैं। तो नंबर ऑफ मोल्स को हमने हटा दिया, तो हम यहाँ से देख रहे हैं पी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उसके मास के गैस के। मेरी बात ध्यान से सुनो, पी जो है, मेरा जो सॉल्यूशन बताने का तरीका होगा वो शायद सबसे अलग होगा, लेकिन कॉम्पिटिटिव अप्रोच में बताऊंगा, आप विद इन टू सेकेंड मतलब फाइव सेकेंड के अंदर आप इसको कर लोगे। हमने देखा पी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एम के। केवल इससे अब आप याद याद ये रखोगे कि जितने परसेंट गैस का मास बढ़ा होगा उतने ही परसेंट आपको उसका प्रेशर बढ़ा देना है। ठीक है, मेरी बात याद ध्यान से सुन ली अब आपने। आप देखो, अब क्वेश्चन सपोज ये आपका आया एग्जाम में, आपको क्या करना है, केवल ये परसेंटेज देखना है, पच्चीस परसेंट उसका फ्रैक्शन वैल्यू लिखना है। पच्चीस परसेंट का मतलब होता है, पच्चीस परसेंट का मतलब नीचे सौ, मतलब एक बटे चार, चार पे एक बढ़ना, पच्चीस परसेंट का मतलब चार से पाँच हो जाना। ठीक है, इनिशियली अगर चार था तो फाइनली पाँच होना। ठीक है, अब इनिशियली था कितना सेवेंटी सिक्स, यानी कि चार की वैल्यू हमारी सेवेंटी सिक्स है तो पाँच की क्या होगी। देखो ये चार की कितनी गुना है, चार से अगर इसे काटोगे तो ये उन्नीस गुना है, तो पाँच का भी उन्नीस गुना, यानी कि नाइन्टी फाइव फाइनली उसका जो प्रेशर है वो नाइन्टी फाइव सेंटीमीटर होगा। देखो कोई चीज़ है अगर आप उसे अच्छे से समझ लेते हो, अभी तक आप कैसे करते थे मुझे नहीं पता। अब एक और मैं एग्जांपल से आपको इस बात को समझाऊं जिससे आपका बिल्कुल क्लियर हो जाए। सपोज सेम क्वेश्चन होता, इतना छिहत्तर सेंटीमीटर ऑफ एच जी पे कोई गैस भरी थी, अगर उसका मास कहता पचास परसेंट इंक्रीज कर दिया जाए, तब कहता कि अब बर्तन में उसका प्रेशर कितना होगा। तो आपको केवल क्या करना है कि पचास परसेंट की फ्रैक्शन लिखनी है। पचास परसेंट को मतलब नीचे सौ करेंगे, परसेंटेज हटाएंगे, एक बटे दो, मतलब दो से एक बढ़ गया, दो से इनिशियली था तो फाइनली तीन हो गया। ठीक, अब दो की वैल्यू इसमें अगर छिहत्तर दी होती तो एक की वैल्यू कितनी आ जाती, दो से इसको काटोगे तो तीन बार जाएगा और आठ बार जाएगा, तो फिर ये एक की वैल्यू अड़तीस आ गई, तो तीन की वैल्यू तीन गुणा अड़तीस मेरा आंसर हो जाता। इसमें हम गुणा कर लेते वही मेरा आंसर हो जाता। तो कहने का मतलब ये है कि इस तरह के क्वेश्चन में देखो यूजुअली पूछे जाते हैं, ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन आते नहीं हैं, ये क्वेश्चन बहुत आते हैं। आपको क्या करना है आज के बाद, केवल ये फ्रैक्शन उठा के और जितने परसेंट मास में इंक्रीज हुआ है उतने ही परसेंट उनके प्रेशर में कर देंगे। क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको फॉर्मूला बताया था उसी फॉर्मूले से। ठीक है, दिए गए समीकरण में तरंग का वेलोसिटी फाइंड करना है। तो देखो, जब मैंने चैप्टर वाइज इसको कराया था तो मैंने आपको एक यूनिक वे बताया था इसको सॉल्व करने का कि वेलोसिटी आप डायरेक्ट फाइंड कर सकते हैं। देखो, पहले एज यूजुअल आप खुद से ट्राई ज़रूर करना, क्योंकि खुद का एवेल्यूएशन बहुत ज़रूरी होता है। आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस लेवल की है। अगर आप इसने अपने ओन पे कर पाए हो तो इट मीन्स आपकी प्रिपरेशन अच्छे लेवल पर है। तो वी होता है ओमेगा बटे के, ये आप डायरेक्ट याद रख सकते हो। अब ओमेगा होता है टी का कोफिशिएंट और के होता है एक्स का कोफिशिएंट। इतनी चीज़ आपको पता होनी चाहिए थी। बाकी आप ओमेगा लिखना है, ओमेगा होता है टी का कोफिशिएंट, तो टी का कोफिशिएंट इसमें कितना है सौ, तो सौ बटे अब एक्स का कोफिशिएंट होता है के, तो यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट हम देख रहे हैं एक बटे दस है, क्योंकि एक्स में एक बटे दस का गुणा है तो ये दस ऊपर जाएगा, तो एक हज़ार मीटर पर सेकेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखो, इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि सपोज अगर आपसे पूछ देता वेवलेंथ, तो अगर वेवलेंथ कभी भी पूछी जाए, एक तो मैंने अभी बताया we velocity का क्या होता है ओमेगा बटे के, ये याद रखो, लेकिन इसके साथ में वेवलेंथ का भी याद रखो, वो होता है टू पाई बटे के। क्या होता है टू पाई बटे के। यदि धारा मापी यानी कि गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस आर जी है और एमीटर का प्रतिरोध आर ए है और वोल्ट मीटर का प्रतिरोध आर वी है, तो हमें इनमें से चार रिलेशन में से जो सही है उसको क्लिक करना है। तो देखो, आप लोग देखते होंगे कि इस तरह के क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं। इंक्रीजिंग ऑर्डर हो गया, डिक्रीजिंग ऑर्डर हो गया, उनकी कंडक्टिविटी का बढ़ता हुआ क्रम, उनकी रेजिस्टेंस का घटता हुआ क्रम, तो ये चीज़ें मैं वैसे मैंने बहुत करा रखी हैं। तो देखो, मैं आपको दो पॉइंट तो एडिशनल यहाँ पे बता दूँ। अगर आदर्श अमीटर है, आदर्श अमीटर है तो उसमें कोई रुकावट नहीं होती है, कोई प्रतिरोध नहीं होता है, उसका प्रतिरोध होता है जीरो। और अगर आदर्श वोल्ट मीटर है तो उसमें रुकावट बहुत होती है, यानी कि रेजिस्टेंस उसका अनंत होता है। ये तो दो पॉइंट आप याद रखो। अगर ये दो पॉइंट पता भी थे, दो ही पॉइंट अगर आपको पता थे तो आप क्लिक कर सकते थे, क्योंकि वोल्ट मीटर का मैक्सिमम रेजिस्टेंस होता है, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। लेकिन अब आप याद रखना कि एमीटर का सबसे कम, गैल्वेनोमीटर का उससे एमीटर से ज़्यादा और वोल्ट मीटर का सबसे ज़्यादा, यानी कि उनके प्रतिरोधों का इंक्रीजिंग ऑर्डर ए। एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ का शक्ति गुणांक यानी कि पावर फैक्टर पॉइंट फाइव है, तो परिपथ में करंट और वोल्टेज के बीच में कितना फेज डिफरेंस होगा। तो देखो, इस क्वेश्चन को पहले आप खुद से ट्राई जरूर करना, ठीक है। तो देखो, बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर ऐसे क्वेश्चन आपने इससे पहले नहीं किए होते हैं तो डेफिनेटली आप इनको छोड़ दोगे या फिर तुक्का लगाओगे। अदरवाइज इनमें होता लॉजिक क्या है कि कॉस फाई जो आपका फेज डिफरेंस है वो हमें दे रखा है कितना, जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। पावर फैक्टर होता क्या है, कॉस फाई, तो मतलब उसका कोसाइन होता है किसका, फेज डिफरेंस का। अब देखो पॉइंट फाइव को हम कितना लिख सकते हैं, एक बट्टे दो लिख सकते हैं। अब कॉस फाइव बराबर हो गया एक बट्टे दो का मतलब कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन बाई टू होती है, तो फाइव इट मीन्स यानी कि जो फेज डिफरेंस है वो हमारा सिंपली कितना हो गया, सिक्सटी डिग्री। क्या इस क्वेश्चन में अब आप जेन्युइनली बताना, क्या आपको पेन और पेपर यूज़ करने की ज़रूरत थी? आप इसको विदाउट यूजिंग पेन पेपर कर सकते थे। यहाँ पे बस आपको ये देखना था कि कितना है, इसका हमने फ्रैक्शन में लिखा तो ये कॉस सिक्सटी हो गया, यानी कि सिक्सटी इसका राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन है अंडर रूट तीन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले शीशे के प्लेट पर प्रकाश की किरण आपतित होती है। यदि अपवर्तित तथा परावर्तित किरण के बीच में 90 डिग्री का एंगल है तो आपतन कोण फाइंड करना है हमें।
और यार एक अशोक कुमार, मुझे अशोक ने डाउट भेजा था, मैंने क्या किया था, रिगबर्ट कोफिशिएंट की डायमेंशन गलती से टी माइनस वन बता दी थी, जो एल माइनस वन थी, ठीक है। और उसका उन्होंने क्या किया है, उतने ही वीडियो क्लिप काट के, वो तीस सेकंड का क्लिप काट के मुझे मेल किया है, जो मैंने डाउट के लिए मेल दी थी। तो यार उससे पहले मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ये बात कि सबको बता रहा हूँ कि जैसे वीडियो में कोई छोटी-छोटी माइन्यूट सी गलती हो जाती है तो आप उसका देख, देख लिया करो। मैं डिस्क्रिप्शन में उस चीज़ को ज़रूर पॉइंट आउट कर देता हूँ और उसी कमेंट को भी पिन कर देता हूँ कि वो मुझसे वीडियो में इस, इस, इतनी टाइमिंग पे ये, ये गलती हुई है। तो हाँ, कोई अननेसेसरी डाउट मत भेजो, अगर रिलेवेंट डाउट है, कोई क्वेश्चन आपको नहीं आया है वो भेजो। ये सबको पता होती है रिगबर्ट कोफिशिएंट को गलत क्लिक हो गया था सी पे, और इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप डिस्क्रिप्शन चेक जरूर कर लिया करो, क्योंकि कई बार हो जाता है वीडियो में कुछ बोल देता हूँ और होता कुछ है, कई बार पिछले वीडियोज़ में ऐसी गलतियाँ हुई हैं तो उनको मैंने डिस्क्रिप्शन में पॉइंट आउट कर दिया है। और सेकंड थिंग, वीडियो नहीं आ पा रहा है उसका रीज़न मैं आपको बता दूँ, वीडियो मैं क्यों नहीं दे पा रहा हूँ कि मैं किसी और प्लेटफॉर्म पे इंगेज होने जा रहा हूँ, वहाँ पे मैं बहुत एक धमाकेदार कोर्स लॉन्च करने वाला हूँ। डेफिनेटली अगर वो कोर्स लॉन्च हो गया, आप प्रे करना कि वो हो जाए पहले तो, अगर वो वहाँ पे कोर्स लॉन्च हो गया तो मैं I don't think कि आप फिर कहीं और से फिजिक्स पढ़ने की नीड होगी। इतना बेहतरीन कोर्स मैं आपके लिए बना रहा हूँ, मैं उस पर बहुत दिन रात मेहनत भी कर रहा हूँ, बस आप लोग प्यार और सपोर्ट दिखाना, एकदम धमाका कर देना है उस प्लेटफॉर्म पर भी। तो बहुत जल्द हम मिलते हैं वहाँ पे भी। तो फिलहाल इस क्वेश्चन को समझते हैं कि आपतन कोण बताना है। अब आप हमें एक बात बताओ कि स्नेल का नियम क्या कहता है, साइन आई। देखो सब इस क्वेश्चन का सबसे ईजीएस्ट जो वे है वही मैं बताऊंगा, आप कैसे करोगे मुझे नहीं पता। साइन आई बटे साइन आर बराबर होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो रूट तीन दिया गया है। अब केवल इतना लिखता लिखना था, अब आप मेंटली कर सकते हो, क्यों मेरे साथ कोऑपरेट करना। अब देखो इन्होंने कहा है कि आपतन और परावर्तन के बीच नब्बे अंश का कोण है, यानी कि इंसिडेंस और रिफ्रैक्शन बराबर नब्बे हम लिख सकते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनो, इन्होंने कहा है आपतित और परावर्तित के बीच नब्बे, यानी कि both are perpendicular to each other, then we should write I plus R is equal to ninety. अब अगर आई और आर नब्बे लिख सकते हैं तो ऊपर हम साइन आई लिखा रहने देते हैं, बटे साइन आर को हम साइन नब्बे माइनस आई लिख सकते हैं। आर है तो नब्बे माइनस आई, मेरी बात ध्यान से सुनो, रिफ्रैक्ट इसको आर को हम आई माइनस नब्बे माइनस आई लिखेंगे तो साइन नब्बे माइनस थीटा यानी कि नब्बे माइनस आई यानी कि नीचे sine ninety minus theta cos i बन जाएगा। और साइन आई बटे कॉस आई क्या होता है, टेन आई, टेन आई बराबर रूट तीन। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, क्वेश्चन आ गया, टेन आई बराबर रूट तीन। अब रूट तीन टेन में कितने का मान होता है, रूट तीन मान होता है टेन में साठ का। तो आई बराबर हमें, क्योंकि इधर टेन साठ लिख देंगे तो टेन से टेन खत्म, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस जो हमारा है, जो आपतन कोण है वो कितना मिल गया, साठ। इसी क्वेश्चन में अगर एक लेवल और आगे जाके वो अपवर्तन कोण पूछता तो हमें पता है कि दोनों नब्बे अंश का कोण बना रही हैं, यानी कि आई प्लस आर नब्बे है और आई हमने साठ निकाल लिया, तो एंगल जो अप, अपवर्तन कोण है वो कितना हो जाता, तीस हो जाता। तो क्वेश्चन को इस तरह से रिप्रेजेंट किया जा सकता था, तो इसका आंसर है तीस। और यार सॉरी गाइज जो मैं रेगुलर नहीं हो पा रहा हूँ यहाँ पे, लेकिन कोई नहीं, जितने दिन मैं डिले कर रहा हूँ उन सब का आपको जो ये नहीं है कि आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, बस आपके क्वेश्चंस बहुत अच्छे मैं तैयार कर रहा हूँ, पूरा कोर्स बना रहा हूँ, बस वो लॉन्च होने का बस टाइम जितना लग जाए और बाकी एक वीक में आई होप कि हो जाएगा वो। तो वहाँ पे आपको बहुत अच्छी चीज़ें मिल जाएंगी पढ़ने को, उनको पढ़ के आप डेफिनेटली ग्रुप एक्स क्रैक कर सकते हो और आपको किसी भी कोचिंग में हज़ारों रुपए की फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं होगी, वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे मेरी बिगनिंग है तो वहाँ पे अभी सभी फ्री होगा, ठीक है। तो मिलते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, बाकी आप लोग पढ़ते रहना। और यार मैंने ये नहीं कहता हूँ कि केवल इसी चैनल पे डिपेंडेंट हो जाओ, आपको अगर और भी कहीं से फिजिक्स पढ़ने को मिल रही है, कोई अच्छा पढ़ा रहा है वहाँ से पढ़ो, और मैथ पे भी फोकस करो, इंग्लिश पे भी करो, ठीक है। और बाकी मिलते रहेंगे।